एंगुलर में Main.ts बहुत ही इंपॉर्टेंट फाइल होता है दोस्तों। इसके ज़रिए ही पूरे एप्लीकेशन को कंपाइल किया जा सकता है। जैसा कि आपको पता है कि बहुत सारे आ, कई सारे फ्रेमवर्क में हमको एक ही फाइल मिलता है, जो कि सपोज एट अगर हम इंडेक्स HTML की बात करें तो index dot H T M L file होता है। उसी टाइप से केवल एक ही एंट्री फाइल होता है और उसको कंपाइल करते हैं तो पूरा प्रोजेक्ट कंपाइल हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसी एक फाइल से सारे फाइलें कनेक्टेड होती हैं। ओके, इस इस तरह से सब एक दूसरे से कनेक्टेड होते होते पूरा प्रोजेक्ट कनेक्ट हो जाता है। ऐसे समझिए तो पूरा प्रोजेक्ट कनेक्ट हो जाता है और हमको सारे प्रोजेक्ट के एक एक फाइल को कंपाइल नहीं करना होता है, हम लोग केवल एक रूट फाइल को कंपाइल करते हैं, एक मेन फाइल को। तो TypeScript में, क्योंकि एंगुलर TypeScript में बना हुआ है, तो एंगुलर में जो मेन फाइल होता है ना, जिसको हम लोग कंपाइल करते हैं और बाकी सब क्योंकि एक दूसरे से कनेक्टेड है तो सब कंपाइल हो जाता है, वो है Main.ts. तो, तो यहाँ पे आप नज़र घुमाएंगे एंगुलर डॉट जेसन में तो आप नोटिस करेंगे कि जब हम C L I command use करके जब कंपाइल करते हैं, सपोज it build करते हैं, तो यहाँ पे हम लोग मेन फाइल को बता रहे हैं कि ये देखो मेन फाइल है, वो है Main.ts. ठीक है, Main.ts है। अब मुझे इसको कंपाइल करना है, मतलब हम पूरे प्रोजेक्ट को कंपाइल नहीं कर रहे हैं, केवल एक फाइल को कंपाइल कर रहे हैं। तो हम बता दिए ये जो प्रॉपर्टी है Main.ts, इसका स्कीमा यहाँ पे आपको मिल जाएगा सबसे टॉप में कि इसका इसका मतलब क्या होता है। आप हम समझा दिए हैं सी एल आई को, जो मेन फाइल है वो हम बता दिए हैं इस एंगुलर डॉट जेसन के माध्यम से, because angular dot JSON पूरे प्रोजेक्ट का Configuration फाइल है। ओके, और सी एल आई इसे यूज करता है। नाउ हम लोग अब आते हैं Main.ts में। अब Main.ts में बस चार लाइन का कोड लिखा हुआ है दोस्तों, बट हाँ इस चार लाइन में आपको पता है कि एंगुलर में at least one module bootstrap module होता है, वन मॉड्यूल रूट मॉड्यूल होता है जिसे हम लोग बूटस्ट्रैप करते हैं। बूटस्ट्रैप मीन्स स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने के लिए एटलीस्ट वन मॉड्यूल चाहिए, वो है ऐप मॉड्यूल। अगर ये नहीं रहेगा तो किसको हम लोग दिखाएंगे ब्राउज़र में, ठीक है। तो ये हो गया ऐप मॉड्यूल, और ऐप मॉड्यूल को बूटस्ट्रैप कर रहे हैं। और ऐप मॉड्यूल को बूटस्ट्रैप करने का मतलब तो आप समझ रहे होंगे कि ऐप मॉड्यूल से ही सब कनेक्टेड है। ये रूट मॉड्यूल है, फीचर मॉड्यूल भी कनेक्टेड है, सर्विसेज कनेक्टेड है, एंड और, और मान लीजिए फीचर मॉड्यूल के भी उसके अपने कंपोनेंट हैं, हो सकते हैं, और वो भी सर्विसेज कंज्यूम कर रहा होगा। तो इस तरह से पूरा प्रोजेक्ट कनेक्ट हो गया। बस हम लोग एक फाइल, वो है ऐप मॉड्यूल रूट फाइल, उसको कंपाइल कर रहे हैं, that's it. ठीक है, तो यहाँ पे ना बहुत कुछ कर सकते हैं आप। अब सोचिए कि इसका कितना पावर, पावर है, ये बहुत ही पावरफुल हो जाता है। अब हम चाहते हैं कि हम क्या करेंगे ना कि मान लीजिए चार पांच प्रोजेक्ट एंगुलर के प्रोजेक्ट को कंपाइल करना चाहते हैं, हम हम माइक्रो सर्विसेज बनाना चाहते हैं, तो क्या ये पॉसिबल है? तो जी हाँ दोस्तों, ये पॉसिबल है। क्या होता है ना कि आजकल माइक्रो फ्रंट एंड का प्रचलन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। हम लोग हम लोग माइक्रो फ्रंट एंड भी यूज कर सकते हैं। हालांकि कई तरीके हैं माइक्रो फ्रंट एंड यूज करने का, जिसमें होता क्या है कि पूरा जैसे बैकएंड में माइक्रो सर्विसेज होता है ना, वैसे फ्रंट एंड में माइक्रो फ्रंट एंड समझ लीजिए। अब जैसे कोई भी सेक्शन लेते हैं, जैसे ब्राउज़र में आप देख रहे हैं यहाँ पे सर्च बार है, गूगल और पता नहीं क्या क्या यहाँ पे है, तो जितने भी कंपोनेंट है ना उसको हम micro as a micro services बना सकते हैं। उससे बेनिफिट क्या होगा, क्योंकि देखिए माइक्रो सर्विसेज है, माइक्रो फ्रंट एंड है, micro front end sorry back end में माइक्रो सर्विस बोलते हैं, यहाँ पे माइक्रो फ्रंट एंड बोलते हैं। तो उसका एडवांटेज क्या है दोस्तों कि अगर सपोज एट एक जगह ब्रेक होता है, एक अप, एक माइक्रो फ्रंट एंड ब्रेक होता है, तो उसका इफेक्ट कहीं और देखने को नहीं मिलेगा, तो ये भी कर सकते हैं। तो ये उसी टाइप का सिमिलर सा सिनारियो हम यहाँ क्रिएट कर सकते हैं। हालांकि क्योंकि Main.ts file के ज़रिए कोई भी कंपाइल करते हैं, तो चाहे हम डिफरेंट प्रोजेक्ट ही क्यों ना बना लें, मतलब micro front end kind of kind of क्यों ना बना लें, तब भी अगर ब्रेक अगर होगा तो वो Main.ts ब्रेक होगा, और Main.ts ब्रेक होने का मतलब कि जो कुछ भी यहाँ पे बूटस्ट्रैप कर रहे हैं सारे के सारे चीज़ें अफेक्टेड होंगे, ठीक है। तो it's not it's not a best practice, but कई बार हम लोग यूज करते हैं ताकि अपने एप्लीकेशन को बहुत ज़्यादा मॉडुलर और स्केलेबल बनाने के लिए, और थोड़ा सा डेवलपमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से तो आसान हो जाता है। वो और भी अच्छे से ऑर्गेनाइज करने के लिए हम लोग कई बार क्या होता है कि कई सारे रूट मॉड्यूल भी बना सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, मेरे पास एक डिफरेंट प्रोजेक्ट है, वो है ऑथ। मैंने अभी रिसेंटली ऑथ बनाया और ऑथ में दोस्तों एस आर सी है। मैं क्या करता हूँ ना, इस एस आर सी को कॉपी कर लेता हूँ और मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ क्विकली, और इसका नाम चेंज करके मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टेस्ट। मैं यहाँ पे कुछ किया नहीं हूँ, जस्ट टेस्ट लिखा हूँ, और इस टेस्ट को कॉपी करके जस्ट मैं यहाँ पे control X and then auth में के अंदर यहाँ पे डाल दिया। अब यहाँ पे नोटिस कर रहे होंगे कि एक है एस आर सी, ये टेस्ट नाम सही नहीं लग रहा है, मैं इसका नाम चेंज कर देता हूँ, एस आर सी वन कर देते हैं, लेट से एस आर सी टू भी कर सकते हैं, एस आर सी टू कर दिए, ट्राई अगेन। तो यहाँ पे चेंज करने का अलाउ नहीं कर रहा है बिकॉज हमारा इसको फिर क्लोज करना पड़ेगा, तो let's close and let's try again, या हो गया। अब हम बी एस कोड फिर से ओपन करते हैं, जस्ट क्विकली देखिएगा इसका इफेक्ट क्या देखने को मिल रहा है। मैं करने क्या वाला हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ कि ये जो बूटस्ट्रैप किया गया है ऐप मॉड्यूल, मैं क्या करूँगा कि दूसरा एक और ऐप मॉड्यूल बूटस्ट्रैप करना चाहता हूँ और मैं दोनों का आउटपुट देखना चाहता हूँ। क्या ये पॉसिबल है? एग्जैक्ट ये पॉसिबल है।
तो कैसे पॉसिबल है? मैं सोर्स फाइल के अंदर गया और ये सिमिलर काइंड्स ऑफ सोर्स और सोर्स टू दोनों में सिमिलर काइंड्स ऑफ प्रोजेक्ट हैं, ठीक है। तो इसमें हमको और ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। मैं यहाँ पे ना ये सब चीज़ें डिलीट भी कर सकता हूँ, ये सोर्स में बहुत कुछ है तो मैं यहाँ से डिलीट करता हूँ। मैं यहाँ पे एस आर सी टू में गया और ये सब चीज़ें नहीं चाहिए, बस ऐप है, इसको मैं क्विक, क्विकली डिलीट कर दिया। नाउ अब हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, ये गलती से पेस्ट हो गया। तो I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा मैं क्या करने वाला हूँ। मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एस आर सी टू के अंदर जो app component dot H T M L है और ये जो बहुत बड़ा एच टी एम एल है, मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। और रिमूव करके यहाँ पे मैं एक, अ, एक हेडिंग देता हूँ एच वन टैग, और एच, एच वन टैग के अंदर मैं इसको क्लोज किया। एच वन टैग के अंदर मैं लिख लेता हूँ कि इट्स कमिंग फ्रॉम, मैं एस आर सी टू लिख देता हूँ, S R C two simple, ताकि पता चलेगा कि ये जो है एस आर सी टू का कंपोनेंट है। एंड then मैं एक और मॉडिफाई करता हूँ यहाँ पे app module dot T S में। यहाँ पे नोटिस कर रहे होंगे कि ऐप मॉड्यूल नेम है, तो ऐप मॉड्यूल यहाँ पे टू कर देता हूँ क्योंकि ये एस आर सी टू वाला है। That's it. अब हम इसको क्लोज कर देंगे। एंड अब हम लोग मेन, Main.ts में जाके क्या करेंगे, इसी को कॉपी कर लेते हैं। जब किसी बड़े एप्लीकेशन में काम करते हैं दोस्तों, तो ये ऐसे Configuration किए होते हैं जो कि आपको कभी-कभी सरप्राइज करेगा कि ये काम कैसे कर रहा है। अम, तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, आपको पता होगा कि ऐप मॉड्यूल का नेम चेंज करके मैं टू कर दिया था और उसको इंपोर्ट भी कर लेते हैं। तो मैं इस पर क्लिक करके इंपोर्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए ये वाला जो ऐप मॉड्यूल टू है वो एस आर सी टू से आ रहा है। अब इसको सेव कर दिए। अब हम जाएंगे क्विकली index dot H T M L. Index dot H T M L में हम लोग क्या बोल रहे हैं, हम लोग बोल रहे हैं कि जो रूट हमारा रूट कंपोनेंट है वो ये है। रूट कंपोनेंट किसको बोलते हैं कि अ, जो रूट मॉड्यूल होता है, रूट मॉड्यूल भी एटलीस्ट वन कंपोनेंट को बूटस्ट्रैप करता है और उसे हम लोग बोलते हैं रूट कंपोनेंट। तो इस केस में ऐप रूट था। अब हम लोग क्या करेंगे, मैं यहाँ पे एक डिवीजन ले लेता हूँ, जस्ट डी आई वी, और इस डी आई वी के अंदर इसे डाल देंगे।
डी I V के अंदर इसको डाल दिए एंड let save कर देते हैं और इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और then यहाँ पे ऐप रूट टू कर देते हैं, because आपको याद होगा कि ओके ऐप रूट टू ये जो सिलेक्टर है ना ये भी चेंज करना पड़ेगा। तो एस आर सी टू के अंदर मैं गया और app component dot H T M L S R C two and then मैं टी एस के फाइल में जाऊंगा और इसको मैं यहाँ पे टू कर दूंगा। अब हम लोग इसको कंपाइल करके रन करके देखते हैं कि हमें क्या आउटपुट देखने को मिल रहा होगा। तो मैं क्विकली गया and N G N G serve hyphen O, hyphen O means open करने के लिए मैं ये फ्लैग दिया हूँ। तो दोस्तों ये कंपाइल हो चुका है। I hope कि ये ब्राउज़र में ओपन हो जाएगा, या ब्राउज़र में भी ओपन हो गया। यहाँ पे नोटिस करेंगे कि ये जो पहला लाइन आ रहा है वो आ रहा है फर्स्ट ऐप मॉड्यूल से एंड दूसरा सेकंड वाले से। अब यहाँ पे नोटिस करेंगे दोस्तों, मैं कोड में आ जाता हूँ और जो मेन ऐप मॉड्यूल के अंदर मैं अगर दिखाऊं एच टी एम एल तो मैं यहाँ पे कुछ और कर दे सकता हूँ। यहाँ पे कर सकते हैं ऐप कंपोनेंट एंड इसका रिफ्लेक्ट भी यहाँ पे हो जाएगा ऐप कंपोनेंट, देख सकते हैं ये ऐप कंपोनेंट और S R S R C two. तो कुछ इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि हम लोग Main.ts के जरिए भी कंपाइल कर सकते हैं और अपने प्रोजेक्ट को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो यहाँ से भी पॉसिबल है। तो ये Main.ts ना कई बार यूजफुल हो जाता है। तो हम लोग जब डिज़ाइन करते हैं, हम लोग जब एक प्रोजेक्ट को डिज़ाइन करते हैं तो कई कई सारे खास बातों का ध्यान रखते हैं। अब देखिए क्या हो गया कि अब अगर हमारे पास दूसरा, दूसरा प्रोजेक्ट है, ओके, दूसरा एंगुलर का प्रोजेक्ट है और वो किसी दूसरे पर्पज़ से बनाए गए हैं, मतलब किसी एक पार्टिकुलर फीचर के लिए बनाए गए हैं। एक फीचर के लिए एक एप्लीकेशन, दूसरे फीचर के लिए दूसरा एप्लीकेशन है। हम चाहते हैं ना दोनों को इंटीग्रेट कर दें। तो दोनों को इंटीग्रेट करने के लिए हम कंपोनेंट को कैसे मिक्स करेंगे, और वो मिक्स करते ही वो अगर हम लोग मिक्स करना चाहते हैं, ठीक है, दो डिफरेंट प्रोजेक्ट को अगर एक प्रोजेक्ट में मिक्स करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे? तो हमारे पास ना एक और ऑप्शन अवेलेबल है, वो ये है कि हम लोग उसको Main.ts के अंदर अंदर बिल्ड कर देंगे और हमारा बिल्ड करने के बाद जो index dot H T M L है, मीन्स एक इंडेक्स पेज तो चाहिए ब्राउज़र को समझने के लिए, वहाँ पे जाकर हम थोड़ा सा मॉडिफाई कर देंगे, दैट्स इट. अब दो प्रोजेक्ट को हम लोग एक प्रोजेक्ट के, के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। तो, तो कभी कभी ऐसा रिक्वायरमेंट आ सकता है, तो आपको ये पता होना चाहिए। और भी चीज़ें कर सकते हैं। Main.ts ऐसा फाइल है जो कंपाइल होगा, जो वही एक फाइल है जो कंपाइल होता है और उसके ज़रिए पूरा प्रोजेक्ट कंपाइल होता है।
So this is the entry point of your application. But क्या क्या दोस्तों इसके अलावा it it's not a best practice, but usually जो प्रोजेक्ट में जो होता है, मीन्स एज अ कॉमनली किसी भी कंपनी में देखने को मिलता है, वो क्या मिलता है Main.ts में एग्जैक्टली करते क्या है। एक तो पर्पस समझ में आ गया, वो है कि बूटस्ट्रैप कर सकते हैं, और भी पॉसिबिलिटीज़ हम लोग ढूंढ सकते हैं, it's another thing, but exactly करते क्या हैं। तो दोस्तों किसी भी बिग एंटरप्राइज प्रोजेक्ट में Main.ts में पहला काम तो हो गया कि बूटस्ट्रैप करते हैं एप्लीकेशन को, ओके, मीन्स मेन कंपोनेंट को। दूसरा हम लोग ऐसा कर सकते हैं कि कभी कभी पॉलीफिल यूज कर सकते हैं। पॉलीफिल यूज होता है कि डिफरेंट ब्राउज़र को सपोर्ट करने के लिए, क्योंकि कई बार कुछ चीज़ें मिसिंग होते हैं डिफरेंट ब्राउज़र में, तो उसको कंपैटिबल बनाने के लिए हम लोग पॉलीफिल यूज करते हैं, और वो Main.ts में यूजुअली इंपोर्ट करते हुए मैं देखा हूँ। एंड आल्सो कुछ ऐसे वेरिएबल्स हैं जो हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं जो एप्लीकेशन में चाहिए। नाउ कई बार आप नोटिस करते होंगे कि आपको पता है ब्राउज़र में एक होता है सर्विस वर्कर, जिसको बोलते हैं हम लोग प्रोग्रेसिव वेब ऐप, ठीक है। तो अगर हम क्या होता है प्रोग्रेसिव वेब ऐप, मैं शॉर्ट में बताता हूँ। क्या होता है कि आपका जो एप्लीकेशन है, आप चाहते हैं कि ये ऑफलाइन भी काम करे, तो उसके लिए ना कुछ Configuration करने पड़ते हैं, और वो Configuration आप यहाँ पे कर सकते हैं, Main.ts में कर सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार का यूज केसेस होता है Main.ts में, जो बिग एंटरप्राइज एप्लीकेशन में यूज होते हैं। एक चीज़ और है दोस्तों, कई बार कुछ होता है ना एप्लीकेशन से रिलेटेड मॉनिटरिंग, उसके लिए कुछ स्क्रिप्ट डालने होते हैं, तो वो भी हम लोग Main.ts में ही करते हैं। तो I hope कि आपको समझ में आ गया Main.ts के बारे में। अगर फिर भी किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.